सात्यों हमारे सास्त्रों में कहा गया है न्याय मुलं सुराजम श्यात अर्थात किसी भी देश में सुराज का आधार न्याय होता है इसलिए न्याय जनता से जुड़ा होना चाहिए जनता की भाषा में होना चाहिए जब तक न्याए के आधार को सामान ने मान भी नहीं समझता उसके लिए न्याए और राज की आदेश में बहुत फर्क नहीं होता है मैं इन दिनों सरकार में एक विशे पे तोड़ा दिमाग खपा रहा हूं दुनिया के कई देश ऐसे हैं कि जहां कानून बनाते हैं तो एक तो लीगल टर्मिनलोलोजी में कानून होता है लेकिन उसके साथ एक और कानून का रूप भी रखा जाता है जो लोग भाषा में होता है सामान मान भी की भाषा में होता है और दोनों मान्य होते हैं और उसके कारण सामान्य मानवी को कानूनी चीजों को समझने में न्याय के दरवाजे खटखटाने की ज़रूरत नहीं पड़ती हैं। दोनों एक साथ एसमली में या पार्लमेंट में पारिद हो ताकि आगे चल करके सामान्य मानवी उसके आधार पर अपनी बात रख सकता है। सीजे आई ने स्वैम ने इस विशे को स्पर्च किया। तो कल अखबारों को पोजिटिव खबर का अफसर तो मिलेगा अगर उठा ले तो। जहीं उसके लिए बहुत इंतजार करना पड़े है। साथे एक बड़ी आबादित को न्याई प्रक्रिया से लेकर फैसलों तक को समझना मुश्किल होता है। हमें इस वबस्ता को सरल और आम जंता के लिए एक ग्राही बनाने की जरूत है। हमें कोर्स में स्थानिय भार्षाओं को प्रोसान देने की जरूत है। इसे देश के सामाने नागरिकों का न्याय प्रणाली में भरोसा बढ़ेगा। वह उससे जुड़ा हुआ महसूस करेगा। अब इन सबय हमें कोशिश कर रहे हैं कि टेक्निकल एजुकेशन और मेडिकल एजुकेशन मात्रू भासा में क्यों नहीं होना चाहिए। हमारे बच्चे जो भार जाते हैं दुनिया की वह भाषा कोशिश करते हैं पढ़कर के फिर मेडिकल कॉलेज की तो हम हमारे देश पर कर सकते हैं। और मुझे खुशी है कही राज्यों ने मात्रू भासा में टेक्निकल एजुकेशन मेडिकल एजुकेशन के लिए कुछ इनिसेट्व लिए हैं। तो आगे चलकर के उसके कारण गाऊं का गरीब का बच्चा भी जो भाषा के कारण रुकावट्य phase करता है उसके लिए सारे रास्ते खुल जाएंगें। और ये भी एक बड़ा कारण बन सकती हैं दोगाजार पड़न वे हमने करीव अठारासो ऐसे कानूनों को चिन्नित किया था जो अप्रासंगी हो चुके थे इन में से जो केंद्र के कानून थे ऐसे 1450 कानूनों को 1450 कानूनों को हमने खत्म किया लेकिन राज्यों की तरफ से केवल 75 कानून ही खत्म किये गए हैं मैं आज सब ब्रदी आदर्णिय मुख्यमंद्री गर्ण यहां बैठे हैं मैं आपसे बहुत आगरह करता हूँ कि अपने राज्य के नागरीकों के एधिकारों के लिए उनकी इस अफ लिविंग के लिए आप के अहां भी यह कानूनों का इतना बड़ा जाल बना हुआ है काल बाहिए कानूनों में लोग फसे पड़े हैं उन कानूनों को निरस्त करने के दिशा में अब कदम उठाइए लोग भूत आशिरवात देंगे जी